इस लेक्चर के अंदर हम Euclidean distance देखेंगे। Euclidean distance क्या होता है कि जब भी आप एक पॉइंट का दूसरे पॉइंट से डिस्टेंस मापना चाहते हैं तो अगर आप एक हाथ में धागा पकड़ लें और इसको दूसरे पॉइंट में यानी कि दूसरे हाथ में भी ऐसे स्ट्रेच कर लें तो इस धागे की जो लेंथ बचती है from this point to this point this अगर हम इसको मेजर कर लें तो ये हमारे पास क्या होता है, Euclidean distance होता है। अब इसको मैं ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ और हम इसकी मैथमेटिकल फॉर्म भी देखेंगे कैसे Euclidean distance जो है हम उसको मेजर करते हैं and how we can actually depend on Euclidean distance. यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आपके सामने मैं शो करता हूँ कि Euclidean distance किस तरीके से अ, हमारे पास जो है वो काम करता है। ये जनाब हमारे पास एक टू डी स्पेस है, बल्कि मैं यहाँ पे पहले लिख देता हूँ Euclidean distance, distance between two points जब हम मेजर करते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे हमारे पास एक स्पेस है, टू डी स्पेस, इसके अंदर हमने डिस्टेंस मेजर करना है ग्रीन पॉइंट्स का इस रेड पॉइंट से, ठीक है। यानी कि हमने क्या चीज़ फाइंड आउट करनी है, हमने यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, this distance. मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से आपको दिखा देता हूँ, ये डिस्टेंस हमने फाइंड आउट करना है, ठीक है। अगर हम ग्रीन पॉइंट को बोलें पी पॉइंट और इसको बोलें क्यू पॉइंट, ठीक है, पी और क्यू, अगर हम इन दोनों को पी और क्यू बोलें तो आप अगर गौर करें ना यहाँ पे, तो हम क्या कर सकते हैं, बेसिकली मैं यहाँ पे एक, अगर मैं इस तरीके से इसको ड्रॉ करूं तो यहाँ पे हम एक नया पॉइंट बना सकते हैं, ठीक है। और अगर आप गौर करें, अगर मैं इसको आर बोलूं, आर, ठीक है, और क्यू को भी मैं कैपिटल लेटर में फर्स्ट ऑफ ऑल लिख देता हूँ। अब हमारे पास कितने पॉइंट हो गए, पी क्यू आर। हमने पी से क्यू तक का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, ये वाला जो है, ठीक है। अगर आप इसको चेक करें तो ये एक ट्राई एंगल बन गई है, right angle triangle. Right angle triangle क्या होती है, जिसका एक जो एंगल है वो 90 डिग्री का हो, ठीक है। राइट एंगल ट्राई एंगल, जो ये वाला एंगल है हमारा 90 डिग्री का है, ठीक है। और इसका मतलब है ये हमारा हो गया बेस, ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, और ये हमारे पास हो गया हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज, ठीक है। ये हमारे पास हाइपोटेन्यूज हो गया। अब आप, आप में से काफ़ी लोगों ने जो बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ी है उन्हें पता होगा कि एक थ्योरम है जिसका नाम है पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम। तो मैं यहाँ पे उसका पहले नाम लिखता हूँ, पाइथागोरस theorem, T H E O R E M. Pythagoras theorem क्या बोलता है?
अगर आपने बचपन में पाइथागोरस थ्योरम पढ़ा हो तो वो पाइथागोरस थ्योरम स्टेट करता है कि आपका जो हाइपोटेन्यूज है, बेसिकली हाइपोटेन्यूज जो है, अगर हम उसको वितर बोलें, वितर इसको बोला जाता है, इसको हम कायदा बोलते हैं, इसको हम अमूद बोलते हैं, if I am not wrong, ठीक है। तो हाइपोटेन्यूज का जो स्क्वायर है वो परपेंडिकुलर प्लस बेस के स्क्वायर के इक्वल है, ठीक है, जो हमारे पास स्टेट करता है पाइथागोरस थ्योरम। परपेंडिकुलर और बेस का अगर हम स्क्वायर लेके, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम जो है उसको लिखता हूँ और let's write it here. For example hypotenuse है पी एंड क्यू, तो मैं यहाँ पे पी क्यू का स्क्वायर अगर लिखूँ, ठीक है, यानी कि बल्कि इस तरीके से नहीं हम लिखते, हम लिखते हैं हाइपोटेन्यूज, मैं एच को एच वाई लिख देता हूँ, का स्क्वायर इज इक्वल टू, हम कह देते हैं जनाब बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ठीक है। और अगर हम इसको थोड़ा सा और रिजॉल्व करें तो हमारे पास ये आ जाएगा, अगर मैं दोनों साइडों पे स्क्वायर रूट लूँ तो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा। मैं इसको स्क्वायर रूट ले लेता हूँ, ये स्क्वायर रूट के साथ कट गया, तो हाइपोटेन्यूज इज इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर और इन दोनों का स्क्वायर रूट, ठीक है। सो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम राइट एंगल ट्राइंगल बनाएं और यहाँ से P से लेके Q तक का डिस्टेंस अगर हमने मेजर करना है, so that would be equal to ये बेस का जो स्क्वायर है प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, हम पाइथागोरस थ्योरम के थ्रू अगर हम इसको फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है, सिंपली, तो इस वजह से हम Euclidean distance को यूजुअली लोग पाइथागोरियन डिस्टेंस भी बोलते हैं, ठीक है। इसी एक वजह की बेस पे इसको पाइथागोरियन थ्योरम भी बोलते हैं, Pythagorean, uh, distance, sorry, Pythagorean distance भी इसे बोला जाता है। तो इसकी वजह यह है कि हम राइट एंगल ट्राइंगल बना लेते हैं दो, दो के दरमियान, और हम बात कर रहे हैं पी एंड क्यू की। आर हमने खुद से, खुद से बनाया ताकि हम सिर्फ उसको मेजर करने से पहले इन चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकें। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि पाइथागोरन थ्योरम क्या होता है और किस तरीके से पाइथागोरन थ्योरम हमारे पास चलता है, ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब इसी डायग्राम को हम थोड़ा सा और एडवांस लेवल पे जाके देखते हैं और मैं आपको समझाता हूँ कि ये डायग्राम हमें कैसे हेल्प आउट करती है टू अंडरस्टैंड कि हमने किस तरीके से, सॉरी फॉर दैट, मैं इसको यहाँ पे नीचे ले आता हूँ ताकि हम इसको और भी अच्छे तरीके से देख सकें। मैं यहाँ पे अब आपको समझाता हूँ एक चीज़। ये हमारे पास होता है ज़ीरो पॉइंट, ठीक है, और ये हमारे पास होता है एक्स एक्सिस, ऐसे ही है एक्स एक्सिस, ये हमारे पास होता है वाई एक्सिस, राइट। अब अगर गौर करें आप, यहाँ पे हमारा ये जो पॉइंट है पी पॉइंट जिसे हम बोलते हैं, इसको अगर हम पहला पॉइंट बोल दें तो हम इसको ये भी तो लिख सकते हैं ना, क्योंकि ये दो कोऑर्डिनेट से मिलके बना है, एक्स और वाई से, ठीक है, क्योंकि टू डी स्पेस के अंदर एक्स कोमा वाई की बेस पे हम किसी वेक्टर को डिनोट करते हैं, ठीक है, और ये वेक्टर एक्स वाई से बना है, तो अगर ये पहला पॉइंट है पी और क्यू, हमारे पास दो पॉइंट है ना, ये पहला है, इसको दूसरा कह दें तो हम पी को लिख सकते हैं ना, पी को हम सिंपली लिख सकते हैं X one comma Y one, ठीक है, और यहाँ पे इस पॉइंट को हम लिख सकते हैं क्यू को X two comma Y two, सिर्फ कोऑर्डिनेट्स को शो करने के लिए, राइट। यहाँ तक क्लियर हो गया, क्योंकि ये पॉइंट एक एक्स कोऑर्डिनेट पे है और एक वाई कोऑर्डिनेट पे है, ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूँ कि एक्स वन और एक्स टू कैसे बना है हमारे पास और वाई वन और वाई टू कैसे बना है। अब आप गौर कीजिएगा कि मैं यहाँ पे इस रेड कलर के साथ ये वाला पॉइंट जहाँ पे एक्स पे आ रहा है, दैट इज दिस पॉइंट, ठीक है, और ये जो दूसरा पॉइंट यहाँ पे आ रहा है दैट इज दिस पॉइंट। अगर मैं यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस लूँ, दिस इज कॉल्ड एक्स वन, ठीक है, हमें नहीं पता वो कौन सा पॉइंट है, हम इस वजह से उसे एक्स वन बोल रहे हैं, ठीक है। और यहीं से अगर हम यहाँ का डिस्टेंस लें, यानी कि यहाँ तक का, तो ये हमारे पास हो जाएगा एक्स टू। सेम हियर हमारे पास सेम इसे यहीं पे होगा कि ये होगा हमारे पास वाई वन और इसी के बराबर इस पॉइंट को हम बोलेंगे वाई टू। तो अगर मैं इसको भी ड्रॉ कर लूँ समथिंग लाइक दिस, ये हमारे पास होगा जनाब वाई वन, और अगर हम इसको ड्रॉ करें ये दूसरे वाले को, then this will be Y two, ठीक है। यही तो हम शो कर रहे हैं ना, एक्स वन और वाई वन, यानी कि ये पॉइंट। अब अगर आप गौर करें पुराने लेक्चर्स के अंदर या मैथमेटिक्स के अंदर मैंने आपको जब, अ, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स पढ़ाए थे, तो ये एक पॉइंट एक्स और वाई के कोऑर्डिनेट को शो करता है, और जब हम इसको वेक्टर से भी शो कर सकते हैं लाइक दिस, ठीक है, लेकिन हमने पॉइंट्स के साथ शो किया तो मैं वेक्टर को रिमूव करता हूँ, और सेकेंडली हम इसको इस तरीके से अगर मिलाएंगे तो ये वाला पॉइंट बनता है, ठीक है, ये तो हमें पता है। अब इस, इस साइंस में नहीं मैं जाता। हमने करना क्या है, हमारा मकसद है यहाँ से बेस की लेंथ निकालना और परपेंडिकुलर की लेंथ निकालना, क्योंकि ये दोनों मिल जाएंगी तो हम अपने पाइथागोरन, पाइथागोरस थ्योरम के अंदर ये लगा देंगे, बेस का स्क्वायर, परपेंडिकुलर का स्क्वायर और उसका अंडर रूट ले, अंडर रूट लेके हमारे पास हाइपोटेन्यूज आ जाएगा, ठीक है। अगर इसको मैं सिंपली लिखूं तो h is equal to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर और इसका अंडर रूट, ठीक है। सो ये हमने फाइंड आउट करना है और हम इस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं कि किस, कैसे हमारे पास जो कोऑर्डिनेट्स हैं फाइनली वो आएंगे। यानी से हमने पी क्यू का डिस्टेंस अगर फाइंड आउट करना है, हमें पी आर का पता होना चाहिए और हमें किसका पता होना चाहिए, और यहाँ पे क्यू आर का, ठीक है, ये दो डिस्टेंस पता होने चाहिए। अब यहाँ पे अगर मुझे ये वाला डिस्टेंस चाहिए यहां से इतना, which is equal to the base, ये वाली जो बेस है, ठीक है, ये बेस ही है ना हमारे पास, तो हमें एक्स टू में से एक्स वन माइनस करना होगा, यानी कि ये सारा एक्स टू है, इसमें से अगर ये वाला माइनस कर देंगे तो हमारे पास ये चीज़ आ जाएगी। So this would be x two minus x one, ऐसे ही है। यहाँ तक क्लियर हो गया कि हम जब एक्स टू से एक्स वन को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये वाला पॉइंट आ जाएगा, मींस बेस आ जाएगी। सेम हियर, अगर हम यहां से यहां तक का डिस्टेंस लेना चाहते हैं, यानी कि परपेंडिकुलर को देखना चाहते हैं, this would be equal to Y two minus Y one, ठीक है। अब आपको समझ आई होगी कि जो बेस है that is equal to x two minus x one, और ये जो है हमारे पास y two minus y one है जो परपेंडिकुलर है। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा पी से क्यू तक का डिस्टेंस है विच इज़ पी क्यू, यानी कि हाइपोटेन्यूज, इन दोनों का डिस्टेंस जो है, अगर हम इसको लिखें कि distance of P comma Q, यानी कि पी से क्यू तक जो, जो डिस्टेंस है, और ये डिस्टेंस बेसिकली हम Euclidean distance बोल रहे हैं, this would be equal to x two minus x one का स्क्वायर, ठीक है, plus y two minus y one का स्क्वायर, और इन सभी का अंडर रूट। और ये टू डी स्पेस की बात हो रही है जब हमारे पास सिर्फ दो डेटा पॉइंट्स हैं और हम सिर्फ दो को देख रहे हैं, ठीक है। और ये वही चीज़ है ना, अगर मैं आपको दोबारा से पिछले वाली जो हमने हाइपोटेन्यूज की लिखी थी कि hypotenuse is equal to base का स्क्वायर, इसको अगर मैं कैपिटल बी में लिख दूं दैट्स फाइन, प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। तो ये इस तरीके से इस इक्वेशन में हमने अपनी जो डिराइव्ड वैल्यू है वो पुट इन कर दी है। And this is how you can actually find the Euclidean distance, ठीक है। ये जो डी है ये बेसिकली डिस्टेंस है from P to Q point, जो Euclidean distance को शो कर रहा है बिकॉज ऑफ दिस इक्वेशन। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि Euclidean distance जो है हमारे पास किस तरीके से काम करता है, और होपफुली आपको समझ आ गई होगी कि Euclidean distance की जो इक्वेशन है हम कैसे ड्राइव करते हैं, ठीक है। अब यही नहीं, Euclidean distance को और भी मैथमेटिकल तरीके से लिखने के लिए आप ये वाली इक्वेशन यूज़ करते हैं जो मैं लिखने जा रहा हूँ। ये है जी Euclidean distance की इक्वेशन, सेम वही चीज़ है लेकिन अल्फाज बदल जाएंगे थोड़े से। डी ऑफ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ P comma Q is equal to, हम क्या करेंगे यहाँ पे सिंपली समेशन ऑफ, यानी कि सभी को सम करना है, i is equal to one to n, इसके अंदर हम क्या लिखेंगे x I minus Y I का स्क्वायर, ठीक है। सो सिंपली अगर आप इसको देखें तो एट द एंड हमारे पास ऊपर वाली इक्वेशन ही बन जाती है और इसका अगर अंडर, अंडर रूट लें तो हमारे पास एट द एंड हमारे पास इक्वेशन जो है कुछ इस तरीके से आ जाएगी, ठीक है। और ये जो इक्वेशन है ये हमारे पास Euclidean distance की इक्वेशन है, ये डी जो है Euclidean distance है, ठीक है। एन क्या है हमारे पास नंबर ऑफ फीचर्स हैं, ठीक है। हम सिर्फ दो पॉइंट्स को देख रहे हैं, ये दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो एन की वैल्यू अगर दो से ज़्यादा है तो आप वो वाली पुट इन कर देंगे। एक्स आई हमारे पास कोई भी एक फीचर की एक्स वैल्यू है, वाई हमारे पास वाई पॉइंट है उसका, ठीक है। सो एट द एंड हमारे पास कुछ इस तरीके से वैल्यूज आ जाती हैं। अब यहाँ पे एक छोटी सी इक्वेशंस हम बना दी हैं, हमने डिस्टेंस फाइंड आउट कर लिया यहाँ पे, और हमारे पास पी भी आ गया, क्यू भी आ गया, और हमने कुछ इस तरीके से ये वाली इक्वेशन भी ड्राइव कर रही यूजिंग पाइथागोरियन, पाइथागोरस थ्योरम। अब हम क्या करते हैं, अगर हमारे पास जो पी है यानी कि पहला पॉइंट जो है उसकी वैल्यू है वन एंड टू कोऑर्डिनेट, जो एक्स और वाई ही शो करते हैं अगर आपको याद हो, और जो हमारे पास दूसरा पॉइंट है क्यू, अगर हम इसको शो करें थ्री कॉमा फोर से, और ये भी एक्स एंड वाई ही है बेसिकली, तो ये एक्स वन वाई वन है, ये एक्स टू वाई टू है। तो अगर हम अपनी इक्वेशन ये वाली याद रखें x two minus x one और y two minus y two, तो हमारे पास किस तरीके से ये कोऑर्डिनेट बनेंगे। अब यहाँ पे एक्स टू थ्री है और एक्स वन वन है, तो अगर हमने distance of P comma Q find out करना है, we will do like this, x one minus, sorry x two minus x one plus y two minus y one, इसका स्क्वायर, इसका square and then under root. अब हम इसमें वैल्यूज पुट इन करते हैं। सिंपली हमने दो पॉइंट्स का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है लाइक दिस, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, थ्री माइनस वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे आ जाएगा जनाब फोर माइनस टू का स्क्वायर और इनका under root, and then we can do like this, तीन माइनस एक हो जाते हैं दो, दो का स्क्वायर प्लस चार में से दो निकाले दो का स्क्वायर और इसका अंडर रूट, तो ये आ गया चार जमा चार इसका अंडर रूट, ये हमारे पास आ गया आठ, आठ का अंडर रूट कितना होगा, it's almost like two point eight something, two point eight three कर लेते हैं, टू पॉइंट एट थ्री हमारे पास डिस्टेंस है फ्रॉम पी टू क्यू, ठीक है। अब ये वाला जो डिस्टेंस हमने यूक्लिडियन की बेस पे फाइंड आउट किया है, ये पी से क्यू का डिस्टेंस है, यानी कि अगर एक पॉइंट हमारे पास वन टू है, दूसरा थ्री थ्री फोर है, तो हम इस तरीके से अपना Euclidean distance फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे अब मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास पहला पॉइंट था, मैं भी आपको समझाता हूँ, one two three four five, one two three four five. हमारे पास जो पहला पॉइंट था that was वन एंड टू, यानी कि ये वाला वन हो गया और यहाँ पे टू, तो हमारे पास पहला पॉइंट था ये, ठीक है, और दूसरा पॉइंट हमारे पास था थ्री एंड फोर, ठीक है, ऐसे ही है ना, थ्री एंड फोर हमारे पास जो है दूसरा पॉइंट था, वन टू थ्री फोर, तो हमने वन ले लिया यहाँ पे एक्स से, ठीक है, और थ्री एंड फोर, अब यहाँ पे मैं ग्रीन पॉइंट लगा देता हूँ ताकि हमारे पास ठीक रहे, ये थ्री है, यहाँ पे आ गया फोर, तो जो हमने कैलकुलेट किया है टू पॉइंट एट थ्री, वो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है, यानी कि जो हमने अभी कैलकुलेट किया है वो ये रेड लाइन का लेंथ है, ठीक है। ये जो distance from this point to this point है, ये जो अभी हमने फाइंड आउट किया दैट इज़ टू पॉइंट एट थ्री। तो बेसिकली हमने मैथमेटिकल इक्वेशंस के थ्रू ये वाला डिस्टेंस फाइंड आउट किया है। एंड दैट्स वाई अगर हमारे पास कोई और पॉइंट हो यहाँ पे के नियरेस्ट नेबर के लिए, फॉर एग्जांपल दिस वन, तो हम इसका भी फाइंड आउट करेंगे। अगर कोई और यहाँ पे है इसका भी फाइंड आउट करेंगे, कोई और यहाँ पे है इसका भी फाइंड आउट करेंगे। तो ये अपने इर्द गिर्द सभी का फाइंड आउट करेगा और जितनी हम के की वैल्यू देंगे, फॉर एग्जांपल मैंने टू बोला है, तो ये करीबी दो को मद्देनज़र रख के अगली कैलकुलेशन कर लेगा। This is how K nearest neighbours algorithm work. और ये आपके पास जनाब Euclidean distance का पूरे का पूरी डेरिवेशन है और हमने किस तरीके से इसको ड्राइव किया है। इट्स, इट्स टोटली ईजी और बिलीव मी अगर आपको ये डेरिवेशन जो है समझ आ जाती है, फॉर एग्जांपल किस तरीके से हम ड्राइव करते हैं चीज़ों को, और अगर आप ये समझ जाते हैं तो आपको बिलीव मी ये सारी की सारी चीज़ें जो है ईजी लगेंगी आने वाले दिनों के अंदर, ठीक है। और रही बात यहाँ पे ये जो आप सीख रहे हैं हाइपोटेन्यूज़ को फाइंड आउट करना या आप पाइथागोरस थ्योरम देख रहे हैं, ये मैं ये अज्यूम करता हूँ कि ये आपको बेसिकली आती हैं इक्वेशंस, अगर नहीं आती तो प्लीज़ गो अहेड, मैंने पहले भी बताई हैं और आप फिर से खुद से भी स्टडी कर सकते हैं। And at the end you can actually learn this distance measurement, ठीक है। यहाँ से आपको समझ आ गया होगा जनाब जो डिस्टेंस मेजरमेंट है ख़ासतौर पे Euclidean distance की। अभी हमने देखा जनाब Euclidean distance और Euclidean distance किस तरीके से हमारे पास आता है, we have seen this in this lecture. Euclidean distance बड़ा ज़्यादा मैटर करता है, कैसे मैं भी आपको समझाता हूँ। आप पाकिस्तान में लाहौर से उड़े हैं, यूरोप में किसी कंट्री में आना तो आपका Euclidean distance क्या होता है, basically one point to another point distance को मेजर करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपने घर से दही लेने जाना है या आपने रायते के लिए या बिरयानी के लिए सामान लेने जाना है, तो आप एक पॉइंट से सीधा दूसरे पॉइंट पे नहीं जा सकते। यार घरों की छतों से थोड़ी ना उड़ के जाएंगे आप, कि जाएंगे कि आप घर से उठे हैं सीधी लाइन लगा दी है अपनी अपने घर से लेके उस दही वाली दुकान की तरफ जो तीन चार ब्लॉक्स अवे है, तीन चार गलियां पार है, तो आप क्या करते हैं, आप सीधा नहीं जाते, मतलब घरों की छतों को फलांग फलांग के नहीं जाते। You, you go in a way कि आप आगे से राइट हो जाएं, ऊपर से फिर लेफ्ट हो जाएं, फिर राइट हो जाएं, फिर लेफ्ट हो जाएं, फिर राइट हो जाएं।
ये इस तरह के डिस्टेंस को मेजर करने के लिए जो टेक्निक यूज़ होती है उसे हम क्या बोलते हैं और वो टेक्निक किस तरीके से आगे हम लेके चलते हैं for measurement of the distance, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में देखने वाले हैं। बाय the way उसका नाम है मैनहट्टन डिस्टेंस। अभी हम देखते हैं कि मैनहट्टन डिस्टेंस होता क्या है इन आवर नेक्स्ट लेक्चर।